नमश्कार दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर प्रियांका आप देख रहे हैं डेंटर और स्किन केर सिल्यूशन्स बहुत बार पेशेंट हमारे पास एक कंप्लेन लिकर आते हैं कि मैम दात पीले हो गई हैं कोई टूथ-पेस्ट बता दीजिए जिसे इस्तिमाल करके हम अपने दातों को सफेद कर सकें कि दातों को सफेद करने के लिए अगर आप अपहुसे टूथ-पेस्ट ऊचेंगे तो में कहुंगी आप इसे अवॉइट कीजिए अब आप सोचते होंगे कि मैं ऐसे क्यों मना कर ली हैं क्योंकि मार्केट में तो इतने सारे टूथपेस्ट ऑलिडी अबिलेबल हैं जो दांतों को सफेद करते हैं तो क्या वो सब बेकार हैं दांतों को सफेद करने के लिए जो टूथपेस्ट बनाए जाते हैं उनमें अब्रेसिफ का साइज थोड़ा बड़ा होता है जनरली हम आप जो टूथपेस्ट इसमाल करते हैं उसमें पार्टिकल का साइज होता है वो बहुत कम होता है और जो दांत सफेद करने के लिए टूथपेज बनाए जाते हैं उनमें पार्टिकल का साइज बड़ा होता है अब वो करते कैसे काम है आपने वानों टूथपेज से ब्रश किया तो टूथपेज में ऐसा कुछ नहीं है जिससे आपके दांत सफेद हो रहे है बेसिकली टूथपेज में जो पार्टिकल का साइज है वो आपके दांतों पर एक अब्रेसिव का काम करता है उपर की लेयर को घिस दे रहा है जो अब आपको नीचे की लेयर जादा सफेद दिखाई पड़ रहे है तो अब अगर आप रेगुलर्ली हर दिन आप ये वाला पेस्ट इस्तमाल करते रहे तो ओवर अ लॉंग पीरिड ऑफ टाइम आप अपने दांतों को घिस देंगे दांत सफेद होने की बजाए लंबे समय के बाद और पीले दिखाई देंगे और आपको sensitive भी हो जाएंगे दांत आपके उसमें भी ठंडा लगने लग जाएगा हवा लगने लग जाएगी तो यह लंबे समय तक आप इस्तमाल करें या रेगुलरले इस्तमाल करें तो इसके बहुत नुकसान आपको देखने को मिलेंगे यह बिल्कुल वैसा ही है जैसे आपको कोई कहे कि अपने दातों पर नीबू रगड़ लो नीबू से आप क्या कर रहे हो acid erosion मतलब दातों की एक surface को हटा दे रहे हो जब आप उसके बाद अपने दान देखोगे तो बहुत चमकते हो पीले से सफेद हो जाएंगे लेकिन बेसिकली आपने अपने दातों को घिस दिया घिसने से नुकसान क्या किया आपने अपने दात की सबसे hard परत inamel जो दात को ठंडा गिरं से बचाती है दात को exposed होने से बचाती है उसको आप घिस रहे हो तो basically whitening के लिए जो toothpaste है उसको इस्तवाल नहीं करना है या अगर करना चाते हो तो once in a week, once in a while आप इस्तवाल कर सकते हो अदरवाइस मैं तो recommend नहीं करते हैं तो आप सफेद रखने के लिए करें क्या दात अगर पीले लग रहे हैं सबसे पहले उसका कारण जानिये कि दात पीले क्यूं हो रहे हैं ऐसा नहीं होता है कि यूँ ही दात पीले जाते हैं हर चीज का कारण होता है उसका कारण जानिये इसके उपर मैंने डिटेल वीडियो बनाई है कि दात पीले क्यों होते हैं इसके क्या क्या कारण हो सकते हैं तो पहले वो कारण जानिये उसके बाद उसका solution होगा खाना फसने की वज़े से पीले हैं, कुछ खाते हैं, stains की वज़े से पीले हैं दात का enamel खिस गया है, उसकी वज़े से पीले लग रहे हैं तो क्या कारण है, वो आपको जानना जरूरी है जानने के बाद उसका उसी तरह से समाधान किया जाएगा और regularly आप एक soft brush इसके कम force दीजिए और सही technique से brush करिए तो काफी हट तक आपकी oral जो problem है, वो दूर हो जाती है साथ में गुन्वने पारी में नमक दालके पुल्ला करती है तो gums की problem भी नहीं होती है ठीक है, तो आप बार-बार ये मस सोचिए कि मुझे दात को सफेद करने के लिए क्या इस्तमाल करना है कुछ भी इस्तमाल करने से पहले कारण जानना ज़रूरी है होप कि आपको मेरी ये वीडियो यूसफुल लगी होगी इससे related को यूर question हो, तो comment ज़रूर करें ऐसे वीडियो और देखना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को अभी subscribe कर लें मिलते हैं अगले वीडियो बे, तब तक के लिए, बाबाई, टेक केर